आज हम реagments की तरह ही TWS को लेकर जो सारे quary से उसे solve करने वाले हैं इस विडियो में best TWS under 1000, best TWS under 1500, best TWS under 2000 और best TWS under 3000, best TWS under 5000 इन सारे question का answer आज हम इस विडियो में देने वाले हैं और इस विडियो में जितने भी TWS या फिर earbuds के बारे में हम लोग बात करेंगे वो Best Earbuds 2023 में होने वाले हैं और इस वीडियो में हम लोग Best ANC Earbuds of 2023 Best Budget Earbuds 2023 और Best Gaming Earbuds 2023 इन सारे Earbuds के बारे में भी आज हम इस वीडियो में बात करेंगे मेहूर रिश्री आप देखरें ये टेक्निकल योगर्ट चलिए वीडियो में चलते हैं लिस्ट में पहले है Best TWS Under 1000 चलते हैं लिस्ट में हमारे पहले का टेकोड़ी में Best TWS Under 1000 इस लिस्ट में बहुत जादा तो option आपको देखने को नहीं मिलेगा यहां पर सिर्फ आपको दो ही TWS देखने को मिलेगा एक है Bull Audio का Extend Earbuds और दूसरा है Boat का Air Drops Atom तो पहले चलते हैं Bull Audio के Extend में Earbuds में आपको 45 आवर्स का प्ले टाइम देखने को मिलेगा Bluetooth version है 5.3 और इस Earbuds में आपको 10 mm का driver देखने को मिलेगा यहां पर आपको ENC मिलेगा और ENC के साथ साथ 40ms का 40ms का Low Latency Mode आपको यहां पर देखने को मिलेगा IPX5 का rating है और इसके साथ साथ आपको यहां पर Type-C Port देखने को मिलेगा चार्जिंग के लिए तो इस Price Point में इस Earbuds में आपको बहुती ज़्यादा Features देखने को मिलेगा तो इसके बाद चलते हैं Boat का ही Air Drops Atom पे तो यह जो Earbuds है इसका जो प्राइस है यह जो लिस्ट का जो प्राइस है इससे थोड़ा सा ज़ादा है मतलब स्पेसिफिकली मैं अगर कहूं तो 100 रुपए ज़ादा है मोडेल में आपको 13 mm का driver देखने को मिलेगा जो की काफी अची बात है Bluetooth version आपको यहाँ पर 5.3 देखने को मिलेगा और उसके साथ-साथ यहाँ पर आपको ASAP charging देखने को मिलेगा Type-C port के साथ के साथ-साथ आपको यहाँ पर 50 hours का playtime मिलेगा Low latency mode आपको यहाँ पर थोड़ा सा ज़ादा देखने को मिलेगा वो है 50 MS तो अगर आप gaming के लिए एक TWS ढूल रहे हो तो यहाँ पर आपको बुल्ट audio का जो low latency mode है यहाँ पर आपको थोड़ा सा ज़ादा कम देखने को मिलेगा तो चलता है लिस्ट में best TWS under 1500 पर तो यहाँ पर भी आपको ज़ादा कुछ नहीं मिलेगा यहाँ पर भी आपको सिर्फ दो ही TWS देखने को मिलेगा एक है बुल्ट audio का Z40 Pro और दूसरा है noise का aura buds without ANC वाला model उसका एक और model है जिसमें आपको ANC मिलेगा तो वो लिस्ट में आगे है पर यह जो model है यहाँ पर आपको ANC देखने को नहीं मिलेगा तो चलते हैं बुल्ट audio Z40 Pro पे इस model में आपको 100 hours का play time देखने को मिलेगा जो की काफी बढ़िया बात है और इस TWS में आपको ENC और उसके साथ साथ जो Bluetooth version आपको देखने को मिलेगा वो है 5.3 Low latency mode आपको यहाँ पर 45 MS का देखने को मिलेगा और driver यहाँ पर आपको 10 mm का देखने को मिलेगा और उसके बाद चलते हैं noise और आबर्स पे तो इस model में आपको ENC देखने को नहीं मिलेगा यह normal वाला model है यहाँ पर आपको 60 hours का play time देखने को मिलेगा ENC और Bluetooth version आपको यहाँ पर 5.3 देखने को मिलेगा Low latency mode भी आपको यहाँ पर मिलेगा पर वो है 50 MS का IPX5 का rating है और यहाँ पर driver आपको 12 mm का देखने को मिलेगा जो की काफी तगरे है तो चलते हैं Best TWS Under 2000 पे इस लिस्ट में आपको थोरा ज्यादा models देखने को मिलेगा और कुछ models में आपको ANC भी देखने को मिलेगा जो की काफी अच्छी बात है इस लिस्ट में आपको Noise Buds Venus ANC, Boat Air Drops 141 ANC, Soundcore R50i, Oppo Enco Air 2i और OnePlus Nord Buds 2R इस लिस्ट में देखने को मिलेगा तो लिस्ट में पहले है Noise Buds Venus ANC इस model में आपको ANC तो मिलेगा पर वो सी 30 dB तक ही काम करेगा 40 hours का आपको यहाँ पर प्ले टाइम देखने को मिलेगा अगर आप यूज नहीं करते हो तो आप ANC यूज करने के बाद कितना प्ले टाइम मिलेगा वोत मैनुफेक्चर ने कहीं पर भी मेंचन नहीं किया है लो लेनेसी मोड आपको यहाँ पर 45 MS का देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको यहाँ पर 10 mm का जाइवर मिलेगा Bluetooth version है 5.3 और उसके साथ आपको यहाँ पर IPX5 का रेटिंग भी मिलेगा उसके बाद लिस्ट में है बोट एरड्रॉप्स 141 ANC इस मोडल में भी आपको ANC देखने को मिलेगा पर वो सिर्फ 32 dB तक ही काम करेगा यहाँ पर आपको 42 आवर्स का प्ले टाइम देखने को मिलेगा और लो लेटेंसी मोड आपको यहाँ पर 50 MS का मिलेगा ASAP Charging with Type-C port है और यहाँ पर आपको IPX5 का रेटिंग भी मिलेगा तो उसके बाद लिस्ट में है एंकर साउंड को R50i इस मोडल में आपको 30 आवर्स का प्ले टाइम देखने को मिलेगा जो की थोड़ा सा कम है पर इस Earbuds में आपको App Support देखने को मिलेगा और वहाँ पर आपको 22 तरह के Equalizer देखने को मिलेगा जहां से आप साउंड को कस्टुमाइज कर सकते है और इस Earbuds का जो साउंड है वो काफी तगरा है यहाँ पर आपको IPX5 का रेटिंग भी मिलेगा और उसके साथ और यहाँ पर आपको Driver 10M का देखने को मिलेगा और हाँ यहाँ पर आपको IPX5 का रेटिंग भी मिलेगा उसके बाद लिस्ट में है Oppo Enco Air 2i इस मॉडल में आपको ANC देखने को नहीं मिलेगा पर इस मॉडल में ऐसे कुछ फीचर से जो कि जिससे की आप लोग इस मॉडल को पसंद कर सकते हैं यहाँ पर आपको Dolby Atmos का सपोर्ट मिलेगा इस मॉडल में आपको Dolby Atmos का एफेक्ट देखने को मिलेगा पर हाँ यह सिर्फ स्टीरियो एफेक्ट ही होगा इस मॉडल में आपको 28 आवर्स का प्ले टाइम देखने को मिलेगा Bluetooth वर्शन यहाँ पर आपको 5.2 देखने को मिलेगा Low Latency Mode भी आपको यहाँ पर 8TMS का मिलेगा जो की काफी जादा आप कह सकते हैं जो की काफी जादा आप कह सकते हैं दूसरे जो TWS से अगर हम लोग उनसे कंपेर करें तो और यहाँ पर आपको Low Latency Mode से 8TMS का देखने को मिलेगा जो की मेरे हिसाब से थोड़ा सा जादा है IPX4 का रेटिंग आपको यहाँ पर मिलेगा और हाँ Fast Charging का सपोर्ट यहाँ पर आपको मिलेगा और इस लिस्ट में एक और TWS है जो की है OnePlus Nord 2R इस मॉडल में आपको 38 आवर्स का प्लेटाइम देखने को मिलेगा Bluetooth version यहाँ पर आपको 5.3 देखने को मिलेगा Bluetooth version आपको यहाँ पर 5.3 देखने को मिलेगा IP55 रेटिंग के साथ और यहाँ पर आपको ड्राइवर 12.4 देखने को मिलेगा जो की काफी बढ़िया है तो लिस्ट में चलते हैं Best TWS Under 3000 पर तो यहाँ पर भी आपको बहुत साड़े मॉडल्स देखने को नहीं मिलेगा एक है OnePlus Nord Buds 2 और उसके बाद है Realme Buds T300 तो लिस्ट में पहले है OnePlus Nord Buds 2 तो इस मॉडल में आपको ANC देखने को मिलेगा पर वोसी 25 dB तक ही काम करेगा और इस मॉडल में आपको 36 आवार्स का प्ले टाइम मिलेगा और उसके साथ-साथ आपको यहाँ पर Fast Charging का भी सपोर्ट देखने को मिलेगा जो की काफी अची बात है और ड्राइवर यहाँ पर आपको 12.4 mm का देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको यहाँ पर IP55 का रेटिंग भी मिलेगा उसके बाद लिस्ट में है Realme Buds T300 यहाँ पर भी आपको ANC देखने को मिलेगा पर वो सिर्फ 30 dB तक ही काम करेगा यहाँ पर आपको ड्राइवर 12.4 mm का देखने को मिलेगा पर जो यूनिक है इस TWS में वो है आपको यहाँ पर Dolby Atmos का सपोर्ट देखने को मिलेगा जो की काफी बड़िया बात है 40 आवर्स का प्लेट टाइम यहाँ पर आपको मिलेगा और हाँ यहाँ पर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट देखने को मिलेगा उसके बात चलते है बेस TWS अंडर 5000 पर तो यह जो रेंज है यह काफी हद तक प्रीमियम रेंज अब कह सकते है और यहाँ पर आपको साउंड क्वालिटी भी काफी प्रीमियम देखने को मिलेगा इस लिस्ट में आपको Oppo Enco Air 2 Pro, Edifier TWS 1 Pro, Soundcore Life Note 3, OnePlus Buds Z2, JBL Tune 235 NC और Oppo Enco Air 3 Pro यह सारे मॉडल्स इस लिस्ट में आपको देखने को मिलेगा तो इस लिस्ट में पहले है Edifier का TWS 1 Pro इस मॉडल में आपको Qualcomm का AppTex Technology देखने को मिलेगा और यह 2nd Gen है और उसके साथ साथ आपको यहाँ पर Qualcomm का CVC 8.0 भी देखने को मिलेगा Bluetooth वर्षन आपको यहाँ पर 5.2 मिलेगा 42 आवर्स का प्लेट टाइम यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा IP65 का rating है और यहाँ पर इस TWS में आपको जो sound quality मिलेगा आपको बहुत ही clear मिलेगा और उसके बाद लिस्ट में है sound code का Life Note 3 इस model में आपको ANC तो देखने को मिलेगा पर वो कितने dB तक काम करें कहीं पर भी mention नहीं है यहाँ पर आपको 35 आवर्स का playtime देखने को मिलेगा पर यहाँ पर app support है जहाँ पर आपको 22 equalizer देखने को मिलेगा यहाँ पर आप sound को कस्टोमाइज कर सकते हैं IPX5 का rating है और यहाँ पर driver आपको 11 mm का देखने को मिलेगा और उसके बाद लिस्ट में है OPPO ENCO 2 Pro इस model में आपको ANC मिलेगा और यहाँ पर भी आपको कितने DB तक ANC काम करेगा कहीं पर भी mention नहीं है यहाँ पर आपको 12.4 mm का driver देखने को मिलेगा और Bluetooth वर्शन आपको यहाँ पर 5.2 देखने को मिलेगा 28 hours का playtime आपको यहाँ पर मिलेगा और sound quality इस model में आपको काफी जादा बढ़िया मिलेगा उसके बाद लिस्ट में आगे है JBL Tune 235 NC इस model में आपको 40 hours का playtime देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको यहाँ पर app support देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको यहाँ पर fast pair Bluetooth वर्शन आपको यहाँ पर 5.2 देखने को मिलेगा पर यह जो model है इस model का जो driver है वो थोड़ा सा छोटा लगा मुझे वो है सिर्फ 6mm का पर यहाँ पर भी आपको ANC देखने को मिलेगा और जैसे कि आप सभी जानते हैं कि JBL का TWS है तो sound signature काफी हद तक अच्छा है यह काफी अच्छी तरह से tuned है आप कह सकते हैं पर इस model में भी कितने डीवी तक ANC काम करेगा यह कही पर भी mention नहीं है और उसके बाद लिस्ट में है OPPO ENCO AIR 3 TOW तो इस model में भी आपको ANC मिलेगा पर वो 49 डीवी तक काम करेगा जो की काफी बढ़िया है यहाँ पर आपको 30 hours का play time मिलेगा low latency mode भी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा जो की है 47 MS का और यहाँ पर आपको Bluetooth जो version है वो यहाँ पर आपको 5.3 देखने को मिलेगा और LDAC support के साथ-साथ यहाँ पर आपको जो IP rating है वो IP 55 मिलेगा इस price range में यह एक काफी बढ़िया option हो सकता है तो यह जो सारे model है यह under 5000 में आपको मिलेगा और इसके बाद भी मैंने एक list रखा है जिसे आप कह सकते है high resolution list मतलब यहाँ पर आपको जो सारे TWS देखने को मिलेगा वो सारे ही premium range का मिलेगा और sound quality भी आपको यहाँ पर काफी premium मिलेगा तो इस list में पहले है JBL Tune Buds इस model में आपको ANC मिलेगा पर यहाँ पर भी कही पर भी mention नहीं है कि कितने DV तक यह जो ANC वो काम करेगा application support आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा और उसके साथ आपको यहाँ पर 48 hours का play time भी मिलेगा और यहाँ पर आपको ambient ANC और talk through भी मिलेगा और IP54 का rating आपको यहाँ पर Bluetooth version आपको यहाँ पर 5.3 मिलेगा और जो driver है यहाँ पर भी काफी छोटा दिया हुआ है JBL ने वो है 6 mm का तो इसके बाद list में जो सारे models है यह काफी तगड़े हैं तो उसके बाद list में है तो उसके बाद list में है WFC 500 इस model में आपको 20 hours का play time मिलेगा पर यह सुनके निराश मत होई है यह जो model है यहाँ पर आपको 360 surround sound effect मिलेगा और उसके audio upscale mode भी यहाँ पर आपको मिलेगा और उसके साथ DSEE मिलेगा जो की काफी अच्छी बात है यहाँ पर आपको lossless quality का music normal जो file से वहाँ पर भी आपको मिल सकता है यहाँ पर IPX4 का rating आपको मिलेगा और यहाँ पर आपको quick charging भी देखने को मिलेगा और उसके बाद है WFC 700 तो यहाँ पर आपको C500 का जो सारे features है यहाँ पर आपको same features देखने को मिलेगा पर उसके साथ आपको यहाँ पर ANC मिलेगा पर यहाँ पर कहीं पर भी mention नहीं है कि कितने DV तक यह ANC काम कर उसके साथ और एक चीज़ इन्होंने add किया है C700 में वह है यहाँ पर आपको super quick charging देखने को मिलेगा और उसके बाद इस list में है anchor का sound code liberty 4 तो इस model में आपको ANC तो मिलेगा पर यहाँ पर आपको ANC 2.0 देखने को मिलेगा जो की 98.5% जो noise है उसे reduce कर देते हैं high resolution sound आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा LDAC का जो support वो आपको यहाँ पर मिलेगा 50 hours का play time आपको यहाँ पर मिलेगा और उसके साथ 11 mm का driver आपको यहाँ पर मिल मिलेगा और यहाँ पर जो IP rating है यह है IP export उसके बाद list में है Jabra Elite 10 इस model में आपको ANC तो मिलेगा ही क्योंकि यह बहुत ही ज्यादा premium model है पर यहाँ पर एक और जो चीज है जो इसे दूसरे हर एक model से different करता है वो है यहाँ पर आपको Dolby Atmos का surround sound effect भी देखने को मिलेगा 27 hours का play time आपको यहाँ पर मिलेगा उसके साथ दूटूट जो version है वो है 5.3 ड्राइवर जो है यहाँ पर आपको वो 10 mm का मिलेगा पर यह जो TWS है यह बहुत ही light weight है यह सिर्फ 161 grams का है तो अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज वीडियो को एक like, share और प्ली है कि यह जो फीडियो है यह 2023 का है पर अभी 2024 का शुरुआदी हुआ है और अगर आप एक अच्छा TWS ठून रहे हो तो तो आप इन सारे TWS को check out कर सकते हो और सभी को मेड़ी तरफ से happy new year मैं हूरी श्रीव फ्रम टेक्निकल योगाट signing out प्लीज बेस्ट सेख्शित के ऊच्छाट सेख्वाटस तो खरे लाट कि में हुआब कर से सारे TWS तो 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 पीडियोगाट सेख़्चा TWS